नमस्कार, आज आने के बिहार की बड़ी खबरें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बिहार की बड़ी खबरें जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। बिहार के जिस भी जिले से इस खबर को देख रहे हैं, अपने जिले का नाम नीचे कमेंट कीजिएगा ताकि आपके जिले की हर वो बड़ी खबरें आप तक पहुंचा सके। देश में कोरोना के नए खतरनाक वेरिएंट ओमिक्रॉन की दस्तक के बाद बिहार भी अब अलर्ट पे आ गया है। एयरपोर्ट पर यात्रियों के लिए नए नियम बनाए गए हैं। रेलवे स्टेशनों पर भी विशेष सतर्कता निर्देश दिया गया है। अब घर बैठे करें आवेदन, आपकी बेटी को बिहार सरकार देने जा रही है साठ हजार रुपया। मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना को रफ्तार देने के लिए एक नई पहल की गई है। इसके तहत अब घर बैठे बेटियों के माता-पिता को मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना के लिए ऑनलाइन आवेदन करना होगा। इस योजना के तहत ई कल्याण पोर्टल पर जाकर जन्म से दो साल तक की बेटियों को लाभ दिलाने के लिए आवेदन भरे जाएंगे। आवेदन में पूछे गए तमाम बातों की जानकारी देनी होगी। साथ ही संबंधित आंगनबाड़ी केंद्र और सेविका का नाम देना अत्यावश्यक है। जन्म प्रमाण पत्र व बेटी के साथ बच्ची का और मां का फोटो अपलोड करना होगा। इसके बाद अभिभावकों को योजना का लाभ मिलना प्रारंभ हो जाएगा। तो ऐसे में एक बड़ी खबर, घर बैठे ही अब आपको आवेदन करना होगा। आपकी बेटी को बिहार सरकार साठ हजार रुपया देने जा रही है। लालू प्रसाद यादव को लेकर के अच्छी खबर सामने आ गई है। तबीयत ठीक होने पर एम्स से लौटे हैं घर, मीसा के घर पहुंचे हैं लालू प्रसाद यादव। राष्ट्रीय जनता दल सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव कुछ दिनों से लगातार गंभीर बीमारी से जूझ रहे थे। ऐसे में लालू को इलाज के लिए दिल्ली के एम्स में भर्ती किया गया था। अस्पताल ने उन्हें आज छुट्टी दे दिया है। लालू यादव अपनी बेटी मीसा भारती के घर लौट आए हैं। फिलहाल उनकी सेहत बेहद अच्छा बताया जा रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से भाजपा सांसद विवेक ठाकुर ने की शिष्टाचार मुलाकात। बिहटा एयरपोर्ट का जल्द शिलान्यास करने का किया अनुरोध। भाजपा सांसद विवेक कुमार ने गुरुवार को प्रधानमंत्री प्रस्तावित बिहटा अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट का अतिशीघ्र शिलान्यास करने का आग्रह किया। इस मौके पर विवेक ठाकुर ने शिलान्यास उपरांत एयरपोर्ट का नामांकन महान नेता स्वतंत्रता सेनानी स्वामी सहजानंद सरस्वती पर किए जाने का बिहार सरकार के प्रस्ताव के उपरांत केंद्र से उसे स्वीकृति प्रदान करने का आग्रह किया। आज विवेक ठाकुर ने संसद भवन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से शिष्टाचार मुलाकात भी किया है। बिहार में जल्द बेरोजगारों युवाओं को मिलेगा नौकरी, सरकार ने बनाया है खास प्लान। बिहार के बेरोजगारों को रोजगार देने के लिए विशेष पोर्टल बनाया जाएगा। इस पोर्टल पर रोजगार देने वाली कंपनियों को सूचीबद्ध करना होगा। वहीं बिहार में एक साथ होगी सवा लाख शिक्षकों की बहाली, शिक्षा मंत्री ने की है घोषणा। एक बड़ी घोषणा शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने विधानसभा में किया है।
बिहार के सभी सवा लाख चयनित शिक्षकों को एक साथ नियुक्ति पत्र दिया जाएगा। सभी सवा लाख शिक्षकों को पंचायत चुनाव के बाद नियुक्ति पत्र दिए जाएंगे ताकि वरीयता में अंतर न आ जाए। शिक्षा मंत्री ने आगे कहा कि राज्य में सवा लाख शिक्षकों की बहाली की जानी है। अब तक चालीस हजार की बहाली हो चुकी है। पंचायत चुनाव के कारण अभी यह प्रक्रिया बाधित है। स्थिति यह है कि कुछ पंचायतों में शिक्षकों का नियोजन हो चुका है, कहीं पंचायत जांच की प्रक्रिया भी चल रही है। तो ऐसे में एक बड़ी खबर कि बिहार के शिक्षा मंत्री ने एक बड़ा ऐलान किया है, करीब सवा लाख शिक्षकों को बहाली किया जाएगा। विधानसभा में यह घोषणा किया गया है। बता दें, बिहार में विधानसभा का शीतकालीन सत्र चल रहा है। विधानसभा परिसर में मंत्री जीवेश मिश्रा की गाड़ी को रोकने को लेकर के अब मामला लगातार बिगड़ता देखा जा रहा है। विधानसभा की कार्रवाई से में भाग लेने जा रहे श्रम मंत्री जीवेश मिश्रा की गाड़ी पर विधानसभा परिसर में रोकने का मामला गहरा गया है। मंत्री ने इसे अपना और सरकार का अपमान बताते हुए विधानसभा में मामला उठाया है। इस मुद्दे पर उन्हें विपक्ष का भी साथ मिला है। सदन में जमकर हो हंगामा हुआ। वहीं विधानसभा अध्यक्ष विजय कुमार सिन्हा ने डीजीपी एस के सिंघल और गृह के अपर मुख्य सचिव चैतन्य प्रसाद को मामले की जांच कर शुक्रवार के सुबह दस बजे तक रिपोर्ट देने की मांग रखी है। साथ ही दोषियों को चिन्हित कर कार्रवाई करने का भी निर्देश दिया है। इससे पूर्व सदन में प्रश्नकाल के दौरान मंत्री द्वारा मामला उठाए जाने के बाद उनके समर्थन में वेल उतर आया। उसके साथ ही विपक्ष ने पूरी तरह से उनकी बातों को समर्थन किया। उन्होंने कहा कि सरकार पूरी तरह से प्रशासन को बेलगाम कर चुकी है। अस्पताल ने छीनी आंख की रोशनी, चार डॉक्टर सहित नौ पर संगीन धाराओं में एफआईआर दर्ज। बिहार के मुजफ्फरपुर में आंख का ऑपरेशन के बाद रोशनी गंवाने की घटना सामने आई है। चार दिन बाद गुरुवार को सिविल सर्जन ऑपरेशन करने वाले डॉक्टर एन डी साहू और एन डॉक्टर समीक्षा सहित चारों डॉक्टरों को पांच पैरामेडिकलों सहित नौ लोगों पर एफआईआर दर्ज कर दिया। इन पर हत्या के प्रयास, जानबूझकर लापरवाही और अंग भंग करने जैसी जुर्म की धाराएं लगाए गए हैं। तीन सौ सात, तीन सौ छत्तीस, तीन सौ सैंतीस, तीन सौ पच्चीस और तीन सौ छब्बीस लगाई गई है। साथ ही अस्पताल प्रबंधक पर भी कई संगीन आरोप लगाया गया है। सरकार के आदेश के बाद 24 घंटे के बाद बड़ी जदोजहद से ब्रह्मपुर थाना सिविल सर्जन ने एफआईआर दर्ज कराई है। एसएसपी ने कहा कि एफआईआर दर्ज होते ही जांच शुरू कर दी गई है। छापेमारी में तीन हजार लीटर जवा महुआ नष्ट कर दिया गया है। बिहार में शराबबंदी है। समीक्षा बैठक होने के बाद लगातार पुलिस पूरी तरह से अलर्ट है। ऐसे में बिहार के शराबबंदी को लेकर के आपकी क्या प्रतिक्रिया रहने वाली है, नीचे कमेंट के जरिए जरूर बताइएगा। कैली और रघुनाथपुर मुसहरी सहित छह गांवों में देसी शराब के विरुद्ध पुलिस ने छापेमारी की है। तीन हजार लीटर जावा महुआ को विनष्ट किया गया है। शराब की भट्टियां ध्वस्त की गई है। हालांकि इस दौरान धंधेबाज मौके से फरार होने में सफल रहे हैं। पुलिस धंधेबाज को पहचान कर उसकी गिरफ्तारी के लिए छापेमारी में जुट गई है। पुलिस आने जाने वाले वाहनों को भी सघन जांच कर रही है ताकि लोगों को पकड़ा जा सके। वहीं जिला परिषद ने स्टेडियम निर्माण का जांच की मांग की है। सहार नवनिर्मित जिला परिषद सदस्य मीना कुमारी ने सहार प्लस टू उच्च विद्यालय में के मैदान में बन रहे स्टेडियम के निर्माण में कथित तौर पर धांधली की जांच की मांग की है। निरीक्षण के दौरान उन्होंने कहा कि स्टेडियम निर्माण के प्रयोग में लाई जा रही ईंट क्वालिटी गुणवत्ता नहीं है, बाकी कार्य भी संतोषजनक नहीं किया जा रहा है, इसीलिए इन्होंने मांग उठाया है जांच का। चक्रवर्ती तूफान जवाद के बीच बिहार में बदलेगा मौसम, कई जिलों में बारिश के आसार। चक्रवर्ती तूफान जवाद को लेकर के बिहार का मौसम विभाग भी सतर्क है। पटना स्थित मौसम विभाग का कहना है कि इस चक्रवात का कोई असर बिहार में नहीं पड़ेगा। बावजूद इसके अलावा कुछ दिनों में राज्य के कुछ हिस्सों में हल्की बारिश होने का अनुमान मौसम विभाग की तरफ से लगाया गया है। मौसम विभाग ने केंद्र पटना के उत्तर पूर्वी नियंत्रण में चल रहे हवाओं को लेकर के आशंका जाहिर किया है। हवा का विस्तार समुद्र तल से एक दशमलव पाँच किलोमीटर तक फैली है। इन सभी का प्रभाव से प्रदेश के अधिकांश हिस्सों में आंशिक ठंड की वृद्धि होने की आशंका जताई गई है। उसके साथ ही गया में भी बताया गया कि मौसम का तापमान बेहद ही कम रहने वाला है। तो ऐसे में बिहार की तमाम बड़ी खबरों के लिए अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। शुक्रिया।